Hello everyone, welcome back to Mumma Bacha talks. आज मैं आपके साथ में क्लास फर्स्ट हिंदी की worksheet शेयर कर रही हूँ। ये सेकंड पार्ट है, इसके पहले वाले वीडियो में मैं आपके साथ में फर्स्ट पार्ट शेयर कर चुकी हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। यहाँ पे देखिए कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, बच्चों को जो सही आंसर है उसके ऊपर टिक करना है। तो फर्स्ट है, हिंदी वर्णमाला में कुल वर्ण है। अब हिंदी वर्णमाला में कितने वर्ण हैं? पचास या बावन? तो आंसर है बावन, फिफ्टी टू। हिंदी वर्णमाला में स्वर है। अब हिंदी वर्णमाला में कितने स्वर है? ग्यारह स्वर है। ड़ तथा ढ़ नहीं आते हैं शब्द के शुरू में, शब्द के अंत में। तो ड़ और ढ़ शब्द के शुरू में नहीं आते, जैसे पेड़ लास्ट में आता है, ठीक है। इस तरह से हमेशा या अंत में या फिर बीच में आते हैं, कभी शब्द के शुरू में नहीं आते। भाषा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। वर्ण से मिलके शब्द बनता है, शब्द से मिलके वाक्य बनता है, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन है, व्यंजनों को सही क्रम में लगाकर वस्तुओं के नाम लिखो। अब देखिए यहाँ पे बच्चों को चित्र देखना है और चित्र पहचान कर वर्णों को सही क्रम में लगाना है। तो अब ये चित्र किसका है? टोकरी का चित्र है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? टोरी क। तो सही क्रम क्या होगा? टो क री, टोकरी। अब देखिए ये चित्र किसका है? मछली का है। तो ली म छ, तो इसका सही क्रम क्या होगा? म छ ली, मछली। अब देखिए ये चित्र किसका है? झोपड़ी का चित्र है। तो इसका हम सही क्रम में लिखेंगे झो प ड़ी, झोपड़ी। अब ये वाला पिक्चर किसका है? ये चित्र है छाता का है। तो इसका सही क्रम क्या होगा? छाता, छाता। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदु या चंद्र बिंदु लगाकर सही शब्द बनाइए। अब देखिए यहाँ पे कुछ शब्द लिखे हैं, बच्चों को इसके ऊपर बिंदु आएगा या चंद्र बिंदु आएगा, वो लगाकर सही शब्द बताना है। तो मुंह, तो मुंह के ऊपर क्या आता है? चंद्र बिंदु आता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? मुंह। अब यहाँ पे लिखा है डडा, तो यहाँ पे क्या लगेगा? बिंदु लगेगा। डंडा, सही शब्द क्या होता है? डंडा। तो यहाँ पे बिंदु लगेगा, डंडा। अब यहाँ पे आँख, तो आँख के ऊपर चंद्र बिंदु लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे आँख लिखेंगे। ऊँट, यहाँ पे चंद्र बिंदु आएगा, ऊँट। शंख, तो यहाँ पे बिंदु आएगा, शंख। अब टांग, तो यहाँ पे क्या लगेगा? टांग, चंद्र बिंदु आएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक नाम पर सही का चिन्ह लगाइए। अब देखिए हर रो में एक नाम सही है और बाकी तो गलत है। तो जो सही नाम है बच्चों को उसके ऊपर टिक लगाना है। घार, घर, घरा, तो सही नाम क्या है? घर, तो घर के ऊपर टिक लगेगा। तखब, बताक, बतख, तो सही नाम क्या होता है? बतख।
सड़क सड़क सॉरी सड़क एंड सड़क। तो सही क्या नाम होता है? सड़क होता है। तो सड़क के ऊपर टिक लग जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल वर्णों को जोड़कर नए शब्द बनाइए। अब देखिए यहाँ पे लाल और नीले कलर से कुछ शब्द लिखे, तो जो जो हर बॉक्स से बच्चे को लाल कलर का पिक करना है और नई नया शब्द बनाना है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा? गोला। अब देखिए इस वाले बॉक्स में लाल क्या है? रा, और इस वाले बॉक्स में त, तो सही शब्द बनेगा रात। अब इस वाले बॉक्स में लाल कलर का क्या है? बा। इस इस वाले बॉक्स में ल क, बालक। नया शब्द क्या बनेगा? बालक। अब इसमें देखिए जो, ठीक है, इस वाले बॉक्स में जो, इस वाले बॉक्स में क र, तो नया शब्द क्या बन गया है? जोकर। अब यहाँ पे लाल लाल कलर का कौन सा है? ना री य ल, नारियल, नारियल। अब देखिए इस बॉक्स में लाल कलर का वर्ण कौन सा है? श ह तू त, शहतूत। तो नया शब्द क्या बन गया है? शहतूत। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्णों को सही क्रम में लगाकर संकेतों के अनुसार सही शब्द बनाइए। अब देखिए यहाँ पे कुछ क्लू दिए हुए हैं, तो उन संकेतों को पढ़ के बच्चों को सही शब्द बनाना है। तो एक सब्जी का नाम, तो अब देखिए यहाँ पे एक सब्जी का नाम क्या हो सकता है? करेला। तो यहाँ पे जो लाल है इसको सही शब्द क्रम क्या हो जाएगा? करेला। तो करेला एक सब्जी होती है, तो एक सब्जी का नाम क्या है? करेला। अब एक मिठाई का नाम, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बच्चों को सही क्रम में लगाना है, तो मिठाई का नाम क्या होगा? इमरती। इमरती एक मिठाई का नाम होता है ना, इमरती। अब एक फल का नाम, ठीक है, तो यहाँ पे जब सही क्रम में वर्णों को लगाएंगे तो शहतूत, फल का नाम क्या हो जाएगा? शहतूत। अब एक पक्षी का नाम, ठीक है, तो यहाँ पे पक्षी क्या हो सकता है? सारस। सारस एक पक्षी होता है ना, तो पक्षी का नाम क्या है? सारस। अब एक जीव का नाम, ठीक है, तो जीव का नाम क्या हो सकता है? गी ल हरी, गिलहरी। ठीक है, गिलहरी के एक जीव है, तो गिलहरी, जब इसको हम सही क्रम में लगाएंगे तो गिलहरी, हरी, गिलहरी। अब एक फूल का नाम, तो अब देखिए इसको हम जब सही क्रम में लगाएंगे तो सूरजमुखी, सूरजमुखी, सूरजमुखी एक फूल का नाम होता है, सूरजमुखी।
अब है एक वचन से बहुवचन बनाइए, मतलब एक से अनेक। तोता, तो तोता का बहुवचन क्या होगा? तोते। तोता, तोते। घोड़ा, घोड़े। घोड़ा का बहुवचन होता है घोड़े। नदी, नदियाँ। नदी का क्या होगा? नदियाँ। लड़की, लड़कियाँ। लड़की, लड़कियाँ। चिड़िया, चिड़िया का बहुवचन होगा चिड़िया। देखिए ये या के ऊपर जब चंद्र बिंदु नहीं होता है तो इसका मतलब एक, और जब हम अनेक बनाएंगे तो यहाँ पे चंद्र बिंदु लगाएंगे। चिड़िया, चिड़िया, ठीक है। ये चिड़िया जो है एक है और जब चंद्र बिंदु लग जाता है मतलब बहुत सारी चिड़िया। किताब, किताबें, किताबें, यहाँ पे क्या लगेगा? बिंदु। केला, केले। केला का अनेक क्या होगा? केले। गमला, गमले, ठीक है, गमला का अनेक क्या होता है? गमले। अब इसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुल्लिंग या स्त्रीलिंग पर सही का चिन्ह लगाइए। तो घोड़ा शब्द है, अब घोड़ा क्या है? पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है? तो घोड़ा पुल्लिंग है और स्त्रीलिंग क्या होता है? घोड़ा का घोड़ी। अब माता शब्द है स्त्रीलिंग और पुल्लिंग क्या होता है? पिता। हिरण शब्द है पुल्लिंग और हिरण का स्त्रीलिंग क्या होता है? हिरणी। चाचा शब्द है, चाचा क्या है? पुल्लिंग है, तो पुल्लिंग के ऊपर टिक लगाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र देखकर नाम लिखिए। यहाँ पे बच्चों को चित्र देख के नाम लिखना है। तो ये चित्र किसका है? कमल। अब ये चित्र किसका है? पपीता। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? पपीता, पपीता। अब ये किसका है चित्र? बोतल, बोतल। इसके बाद ये किसका है? पेड़। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? पेड़। तो ये आज की worksheet है। अभी हिंदी में और भी टॉपिक्स बचे हुए हैं जिसे मैं पार्ट थ्री में शेयर करूंगी। आप भी इसी तरह से बच्चों से प्रैक्टिस करवाइए। अगर आज का वीडियो आपको ज़रा भी हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।